दोस्तों आज हम बात करेंगे जिसकी Google Chrome में Firefox हो, Internet Explorer हो, Safari हो, जब भी ये browsers automatically नए tabs open करता है जिसकी automatic नए tabs यहाँ पी open हो गया आप देख सकते है, number at times है, कोई भी add open हो जाता है नए tabs में, तो उसे कैसे prevent करें तो इसके लिए एक software आपको download करना है, जिसका नाम है Malwarebytes, actually यह क्या है virus एक type of malware है, जो कि आपके Google Chrome में है तो इसे remove करने के लिए आपको एक software download करना है, Malwarebytes, इसको download करने के लिए Malwarebytes आपको Google पर search करना है और जैसे search हो जाएगा, आपको इसे download करना है, तो Malwarebytes आप जेख सकते यह website है तो जैसे website open हो जाएगा, आपके सामने pre-download का option यहाँ पर टॉप पर आ रहा है, राइट पर, तो आप उसे click किजे, pre-download और यह setup जो है, डाउनलोड कर लिए, अब जेख सकते हैं, यहाँ पर और एक website open हो गया है तो जबी भी ऐसे pop-ups आते हैं, तो इसको avoid करने के लिए, यह Malware को avoid करने के लिए, आपको यह Malwarebytes डाउनलोड करना है Home में जाके, for Home में जाके, Malwarebytes पर Windows को क्लिक करना है और यहाँ पर आपको pre-download करना है तो दोस्तों, यह software install करने से पहले आपको Google Chrome browser की history clean करनी है तो आप देख सकते हैं, मैंने आपको Google Chrome browser की history clear कर लिए, advanced tab में जाके, for all the times और उसके बाद यह software install करना है setup download करने की पाद Google Chrome browser को आपको बंद कर लिए और फिर system को scan करना है free download 14 days free trial है, जो आप download कर सकते हैं यहाँ पर रहेगा do you want to keep the setup? हाँ, यह आप yes करके आप इसे download कर लिजिए यह download vary कर सकते हैं आपके internet की speed के उपर आपके internet की speed अगर अच्छी है तो यह download बहुत ही जल्द हो जाएगा जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं आप अभी 26 seconds में यह download खतम हो जाएगा तो जैसे यह download हो जाएगा आपको इसको setup करना है और setup करने के बाद इसे install करना है तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने setup run कर दिया है तो by default English language या फिर आप जो भी language select करना चाहिए तो personal computer के मैं install कर रहा हूँ इसलिए मैं personal select कर रहा हूँ और agree and install तो इस वक्त यह पूरा setup आपके desktop पे या फिर आपके laptop पे install हो जाएगा और उसके बाद आपको यह program run करना है तो जैसे आपका यह setup फिनिश हो जाएगा आपको एक डायलोब बॉक्स आएगा यह malwarebytes installation is now complete आप इसे finish पे click कर देज़े तो आप अब ही अगर देखेंगे यह जो कि ads open हो रहा है आप उसे कैसे निकाल सकते है आपके desktop से या फिर आपके laptop से इसके लिए मैं जाओंगा मेरे desktop और यहाँ पे malwarebytes का जो आइकन है उसे open कर लूँगा यह 14 day premium trial starts now तो आपको सिर्फ get started करना है real time protection आपको turn on कर देना है और जैसे आप real time protection turn on करोगे आपको यहाँ पे scan करना है scan now पे click करना है जैसे आप scan now पे click करोगे यह system को scan करने लगेगा और जो भी system में malware infected है जो भी system आपके system में malware infection है वो उसे निकाल लेगा पूरी तरह से आप देख रहे है यह scan हो रहा है और scan होने के बाद आपके malware निकल जाएंगे और उसके बाद आपके chrome browser पे जो भी tabs open हो रहे थी जैसे chrome multiple tabs open कर रहा था multiple websites open कर रहा था वो पूरे निकल जाएंगे और पूरा clean हो जाएगा जैसे पहले था आप देख सकते जैसे कि मेरा scan complete हो चुका है और यहाँ पे उससे 499 items infected मिले और यहाँ पे एक सकते तो अगर यह scan हो जो देखो आप यहाँ पर भी बता रहा है website blocked due to exploit मनलब जो websites pop-up आ रहे थे वो ब्लॉक हो चुके और जो malware है वो chrome से निकल चुका है तो आपको भी ऐसे ही करना है malwarebytes डाउनलोड करके फूरा system scan करना है आपके chrome browser में जो pop-ups या फिर जो additional websites open और रहे थे वो होने बंद हो जाएंगे दोस्तों आपको अगर मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज से लाइक और शेयर कीजे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे धन्यवाद